Honey Singh, ठीक है?
ओके
एक टाइम पे इतना सारा पॉइजन मतलब इतनी सारी नेगेटिविटी लाइफ के अंदर, उसको ओवरकम किया, लेकिन वो कर्मा कहीं ना कहीं आ, या तो मूवेबल साइन में था या डुअल साइन में, जो मैंने अभी बताई पूरी थ्योरी, वो दृढ़ नहीं था, वो फिक्स कर्मा नहीं था।
हम्म हम्म।
फिक्स कर्मा होता तो ये वापस से नहीं कम बैक हो पाता। तो जो प्रारब्ध है ना, सिर्फ एकमात्र ज्योतिष शास्त्र है जिससे आप अपना प्रारब्ध पता कर सकते हो, बाकी कोई शास्त्र नहीं है। आप समझ सकते हो कि मेरे को किस एरिया में कर्मास मेरे हार्ड रहेंगे, कहाँ पे मेरे कर्मास अच्छे रहेंगे, कहाँ पे मेरे को दुख मिलेगा, कहाँ पे मेरे को सुख मिलेगा, किन लोगों से दुख मिलेगा, किस परिस्थिति में मिलेगा, कहाँ मिलेगा। अगर आपके छठे भाव में फिक्स राशियां हैं, ठीक है ना, जैसे टॉरस फिक्स राशि है एक, ठीक है ना, ऐसे फिक्स राशियां अगर आपके पड़ रही है तो आपके प्रारब्ध के कर्मा इतने खराब थे, आपने इंटेंशनली किसी को इतना परेशान किया है। इसको भी आप देखो कि मतलब ये कितनी पावरफुल साइंस है। मैं जब जब इसके बारे में मैं भी बात करूँ तो मेरे को एक वो शिवरिंग सी हो रही है कि कैसे उस टाइम पे हमारे ऋषि मुनियों ने इतनी चीज़ों को रिसर्च करके, इतना उसको डाइसेक्ट करके, इतने इजीली एक ह्यूमन मतलब, आ, मतलब लोगों के लिए सर्व करके दे दी कि तुम इसको लाइफ को ईज बना के तुम जी सकते हो।
मैम मेरे गूज़बम्प्स आ गया सीरियसली। मैम बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल Be You पे। तो सच बता रहा हूँ, जो आप इस पॉडकास्ट को देखने के लिए अभी आए हो, आपको पता लगेगा अगर करियर में फेल हो रहे हो ना, तो उसके पीछे के रीज़न क्या क्या हैं। और शुरू करते हैं, ओवर टू यू मैम. तो आप एक बार पहले एक्सप्लेन कर दो कि आज लोग बाग किसको सुनने जा रहे हैं।
Thank you. हाँ। आ, मेरा नाम Shraddha Sharma है और आ, मैं एक एस्ट्रो vastu कंसल्टेंट हूँ और मेरी जर्नी बहुत एक अर्ली एज में ही स्टार्ट हो गई थी। तो उस पर डिटेल में तो मैं बात नहीं करूँगी क्योंकि मेरे पास में आज बात करने के लिए इतनी डीप चीज़ें हैं और लोगों को इतना मतलब इंटरेस्ट आएगा कि आज की चीज़ों में, मतलब आज की लाइफ में जो चल रहा है उसको हम कैसे ग्रहों से, vastu से, क्योंकि हर चीज़ आपस में बहुत डीप कनेक्टेड है। तो मैं इतना डीप तो नहीं लेके जाऊंगी, लेकिन यहाँ पे विथ एग्जाम्पल्स कुछ ऐसी स्टोरीज, मतलब सबसे पहले मैं स्टार्ट करूंगी Honey Singh के comeback से कि इसके पीछे भी ग्रहों का कितना बड़ा रोल है कि एक टाइम पे जो इंसान इतना मतलब चैलेंजेस फेस कर लिए, एकदम नीचा चला गया वो इंसान, हम सोच भी नहीं सकते कि वो इस तरीके से इतना हार्ड वर्क करके और वो इंसान वापस से आएगा।
ओके।
क्योंकि आजकल आप देख रहे होंगे सोसाइटी में कितने लोग हेल्थ, मेंटल हेल्थ से कितने परेशान हैं और ईजीली लोग बाग नहीं आ पाते इससे। मैं, मेरे पास में बहुत इस टाइप के लोग, मतलब हॉरोस्कोप आती है तो बहुत डिफ़िकल्ट है, मतलब लंबे लंबे ट्रीटमेंट्स हैं, पहले तो फैमिली परेशान होती है और कई लोग अफोर्ड भी नहीं कर पाते, बहुत सारी चीज़ें इसमें। खैर, लेकिन Honey Singh का comeback जो है, और ऐसे बहुत सारे लोगों को इस टाइम पे 2025 में बहुत सारे उनके एक पॉइजन जो उनके माइंड में था वो सब निकल के आएगा, क्योंकि सैटर्न अभी एक्वेरियस साइन में है, कुंभ राशि, ठीक है, और कुंभ राशि को शिवा के एनर्जीज के साथ में भी बहुत कनेक्ट किया गया है, वो उनका रुद्र फॉर्म है, ठीक है। तो आप देखोगे शिवा का जो रुद्र फॉर्म है उसमें वो कैसे हैं, हवा में, मतलब एयर एलिमेंट है ये, हवा में उड़ रहे हैं उनके बाल, उनके हाथ में एक स्मोक मतलब हुक्का है, एयर है, ये सारा उनका एक रुद्र फॉर्म दिखाया गया है, ठीक है। तो जब ये राशि इम्बैलेंस होती है किसी के चार्ट में तो उनको ये सब डिसऑर्डर्स कहीं ना कहीं होने लगते हैं, ठीक है।
ओके।
इसके पीछे और भी सारे कनेक्शंस हैं, कौन से ये मंदिर अगर जाएं, अगर अगर रुद्र आपकी एनर्जी इम्बैलेंस है चार्ट के अंदर, ये जो राशियां हैं, ये लिब्रा राशि है, एक्वेरियस राशि है, जेमिनाइन राशि है, और ये सारी कम्युनिकेशन की राशियां हैं, बोलचाल की है, वायु तत्व है इसके अंदर, फैलाव है, चीज़ें फैल रही है। मैं जो ये काम कर रही हूँ ये वायु का काम कर रही हूँ, आप जो काम कर रहे हैं वो वायु का काम है, फैलाव, एयर एलिमेंट है।
ओके।
तो जब ये इम्बैलेंस होता है ना तो आदमी का मेंटल लेवल है ना वो बहुत, मतलब क्या होता है उसके अंदर, मतलब ओवर थिंकिंग, एक के बाद एक थॉट आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं, माइंड को रिलैक्सेशन नहीं मिल रहा। तो ये एनर्जी रुद्र के साथ में जोड़ी गई है। अगर ये बैलेंस्ड है तो बहुत हायर इंटेलिजेंस देती है आदमी को, और म्यूजिक इंडस्ट्री में इसका बहुत बड़ा रोल है क्योंकि वायु है पूरा।
हम्म।
तो Honey Singh का जो comeback है, उनके कई सारे एक्वेरियस साइन में ग्रह है, शनि इस वक्त रेट्रो है, सत्यभिषा नक्षत्र के अंदर वो है, और सत्यभिषा नक्षत्र है हंड्रेड हीलर्स, ठीक है। तो कई सारी इस वक्त लोगों के मेंटल लेवल पे हीलिंग होगी। इवन कई सारी मेडिसिन्स आपको आने आने वाले समय में पता चलेगा कि इस कई सारी मेडिसिन्स भी इस टाइम पर पेटेंट हुआ है जो माइंड की चीज़ों को गवर्न करती हैं, न्यूरो को गवर्न करती हैं सारी की सारी। बहुत सारी, हाँ, बहुत सारे अभी इस वक्त पेटेंट्स चल रहे हैं, उसमें काम चल रहा है।
ओके।
तो ये बहुत बेस्ट टाइम है, अगर किसी को भी इस तरह के चैलेंजेस हैं लाइफ में तो ये बेस्ट टाइम है ट्रीटमेंट कराने का। और लोग बाग अभी इस वक्त ये जो ऐसे होता है ना रिहैब जो है, ये सारे सेंटर्स और मेंटल हेल्थ, ये अभी बहुत ज़्यादा, मतलब इनकी डिमांड बहुत ज़्यादा है क्योंकि लोगों को ये चैलेंजेस बहुत बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है ना।
ओके। हम्म हम्म राइट।
और kalyug को तो शराब ही है कि आपका फिजिकल जो परेशानी है वो तो ख़त्म हो चुकी है अब तो। फिजिकल क्या है आपको परेशानी, बटन दबाओ सब कुछ हो जाता है। पहले बोलते थे ना देवता थे वो कहीं भी प्रकट हो जाते थे, आज भी वही है, देवता हैं, आप बटन दबाते हो कहीं पे भी आप ऑनलाइन पहुंच जाते हो, वीडियो कॉल से पहुंच जाते हो, कोई भी चीज़ कितनी भी दूर हो बटन दबाते आपके पास आ जाती है। ये क्या है? उस वक्त की टेक्नोलॉजी वो थी, आज की टेक्नोलॉजी ये है, देवता अभी भी है।
मुझे vastu का कंसेप्ट जानना है बेसिकली, ठीक है, कि जैसे हम एक आज आज की डेट में हर एक बंदा कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज़ से जूझ रहा है, ठीक है।
ठीक है। हम्म।
कुछ लोग जॉब से परेशान है, किसी को करियर नहीं बन पा रहा है, तो उन चीज़ों में vastu कितना रोल प्ले करता है? दूसरा, vastu का कॉन्सेप्ट आया कहाँ से?
ठीक है। देखो vastu जो है वो एक पूरी तरीके से शास्त्र है। पहले जितनी भी मतलब जो भी नॉलेज थी उसको शास्त्र के साथ में अटैच किया गया था, ठीक है। तो ये भी एक शास्त्र है, ये पूरी तरीके से स्ट्रक्चरल जितनी भी चीज़ें हैं वहाँ पे काम करता है, वहाँ की एनर्जीज पे काम करता है, ठीक है ना।
ओके।
अब आपका स्ट्रक्चर चीज़ें कैसी मिलेगी ये सब आपका चार्ट दिखाएगा। अब एक आदमी क्या करता है, जैसे हम जो जो लोग हैं जो कंसल्टेंसी कर रहे हैं, वो क्या करते हैं, आपका जो भी तत्व या जो भी आपकी एनर्जीज सुर में नहीं है, अलाइंड नहीं है, उसको एक तरीके से उसको बैलेंस कर दिया।
हम्म।
तो जैसी वो चीज़ें सुर में हो जाती हैं तो आदमी की लाइफ ईज में हो जाती है। तो उसको लगता है कि अरे यार ये कई बार क्या होता है, ये चीज़ें एक तो ना अदृश्य हैं, ये ये सारी एनर्जी दिखती नहीं है ना, हवा आपको दिख नहीं रही है लेकिन है,
करेक्ट। हम्म।
आप बोल तो नहीं सकते ना कि नहीं मुझे तो नहीं, नहीं दिख रही तो मैं मानूंगा नहीं कि नहीं है। वैसे ये जो ये, पहली बात तो ये विद्या है, विद्या, इसको विद्या बोलेंगे, ठीक है।
ओके। हम्म।
और ये विद्या अदृश्य है और ये विद्या जो है ना पढ़ने से एक लेवल तक आ सकती है, लेकिन इसके पीछे एक बहुत बड़ा डिवाइन ग्रेस काम करता है, ठीक है।
बताओ उसके बारे में थोड़ा सा।
अगर डिवाइन ग्रेस नहीं है तो आप कितना भी पढ़ लीजिए इसको, वो आपको ना तो रिजल्ट्स आप खुद ले पाएंगे ना लोगों को दे पाएंगे। तो और ये विद्या अभी इस टाइम पे बहुत लोगों को मतलब इंटरेस्ट आ रहा है इसके बारे में जानना, चाहे वो Vastu हो, astrology हो, तंत्र हो या और जितनी भी इस तरीके की विद्याएं हैं वो छुपी हुई विद्याएं हैं। और ये देखना आप, ये किसी भी टाइम वापस से छुप सकती है, ये एकदम अदृश्य हो जाएंगी कभी भी।
अच्छा।
जब इसका मिसयूज़ होना स्टार्ट हो जाएगा तो ये एकदम गायब हो जाएंगी, या लोग इसका मिसयूज़ करने लग जाएंगे अपने पावर के लिए, अपने पैसे के लिए, तो ये गायब हो जाएगी। इवन जो इसको प्रैक्टिस कर रहा है, अगर मैं प्रैक्टिस कर रही हूँ, पैसा तो एक नीड है, कमाना ही है, क्योंकि उसके पीछे चल ही नहीं सकती ये सारी चीज़ें, लेकिन इंटेंट बहुत बड़ा काम कर रहा है इसके अंदर। अगर इंटेंट रॉन्ग हो गया प्रैक्टिस करते करते तो ये विद्या उस आदमी के से भी चली जाएगी, चाहे वो कितना भी नॉलेज करके बैठा हुआ है, कितनी भी एक्सपीरियंस्ड है, वो चाहे अपनी फील्ड में बहुत पैसे लेता हो, लेकिन इंटेंट अगर ख़राब हो गया, क्योंकि प्रकृति जो है वो इंटेंट पे काम कर रही है आपके,
हम्म। ओके।
आपके कैसा आपका भाव क्या है, तो उस पर काम कर रही है। तो ये पूरी विद्या अदृश्य है, ये विद्या है। अगर इंटेंट खराब होगा, इसके अंदर अगर मिलावट आएगी तो ये किसी भी दिन गायब हो जाएगी। गायब का मतलब क्या है, ये काम ही नहीं करेगी, लोगों का माइंड ही बदल जाएगा। जैसे आज के 20-25 साल पहले लोगों को इसके बारे में कुछ इतना पता नहीं था, मतलब वो सोचते थे पता नहीं क्या चीज़ है, कोई सुपरस्टिशन है या पता नहीं, जो मतलब लोगों का माइंड धूमिल सा हो गया था।
करेक्ट।
अब वापस से क्लैरिटी आ रही है लोगों को कि नहीं, ये हमारी कुछ वैदिक कुछ सिविलाइजेशन का उस टाइम का कुछ एक बहुत ही एक मजबूत विद्या है ये
जिसको हम I think Vedic vaastu भी बोलते हैं।
Vedic vaastu, मतलब जितनी भी चीज़ें पुराने टाइम से हमारी चलती हुई आ रही है वो सब वैदिक से जोड़ा गया उसको, ठीक है।
हम्म। ओके।
तो एक टाइम पे लोगों को क्लैरिटी नहीं थी इस बारे में, आज वापस से वो क्लैरिटी क्यों आ रही है? क्योंकि वो विद्या की प्रेजेंस है और ये कभी भी जा सकती है।
ओके। kalyug में अगर आप द- अ, देखो लाइक vastu का रोल तो बहुत इंपॉर्टेंट है ही, साथ ही साथ ग्रह भी का भी इसके साथ में इंटरलिंक किया गया है।
हम्म। हम्म बिल्कुल, हाँ, इंटरलिंक्ड है।
तो उस चीज़ को किस तरीके से देखा जा सकता है कि अगर कुछ अच्छा करना हो, लाइक vastu भी ठीक करना है, ग्रह भी ठीक करना, या ये दोनों चीज़ें भी इंटरलिंक है, उसमें थोड़ा सा बताओ।
ठीक है, बिल्कुल। देखो आ, vastu में आ, दो चीज़ें मेन हैं, पंच महाभूत सभी जानते हैं ये कि ये five elements water air space पे ये काम करता है। और जो आज मैं ग्रहों के बारे में भी सब जानते हैं, बारह जो हमारे राशि राशियां हैं, नौ ग्रह हैं, इसके बारे में आजकल अनुमान ज़्यादातर लोगों को नॉलेज है, ठीक है। मैं थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा और थोड़ा डीपर लेवल पे जाऊंगी, ठीक है, आ, क्योंकि जो भी ये जो पॉडकास्ट होते हैं यहाँ पे जो भी सुनता है उसको एक डीपर नॉलेज चाहिए, इसीलिए ये इंडस्ट्री ग्रो कर रही है, राइट।
हम्म। करेक्ट। ओके।
तो बारह राशियाँ बारह राशियाँ हो गई आपके, नौ ग्रह हो गए, फिर आपके सत्ताईस नक्षत्र हो गए, ठीक है।
ओके।
वो एक एनर्जी सेंटर्स है, मतलब वो आपका एक वो बिजली का बाहर वो डीपी लगा हुआ होता है ना, वहाँ से सारी बिजली सबको फ्लो कर रही होती है हर घर के अंदर, तो वो सत्ताईस नक्षत्र आप समझ लो।
हम्म हम्म हम्म।
अब उस सत्ताईस नक्षत्र के भी चार पदा होते हैं, फोर पदाज होते हैं, ठीक है।
Okay.
तो उन फोर पदा का डीपर मीनिंग ये है कि जो हमारे चार युग हैं, ठीक है, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और kalyug. तो जब सतयुग था तो वो चारों जो वो उस नक्षत्र के जो चार पदा थे वो चारों एक्टिव थे। आदमी चारों चीजों को बैलेंस करके चलता था, पच्चीस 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 पच्चीस, चार पैर पे खड़ा था, मतलब वो अपना धर्म भी निभाता था, अपना अर्थ भी करता था, मोक्ष के लिए भी काम करता था।
Okay. हम्म right.
धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, चारों चीजों को वो बैलेंस करके चलता था। तब एक लाइफ का पूरा कंप्लीट सर्कल बनता था। मोक्ष का भी भाई एक था ना कि भाई इस टाइम पे तो भाई अब आपकी एज इतनी हो गई एटी नाइन्टी, अब आप जाओ, अब आप मोक्ष की तरफ जाओ, तो वो अपना गृहस्थ जीवन छोड़ के लोग चले जाते थे तीर्थ स्थान पर।
Very interesting.
वो क्या था, वो मोक्ष का वो था, पद था।
Hmm. Okay.
जब जब छोटा था तो धर्म धर्म करता था, एक्शन करता था आदमी। फिर काम मतलब अपनी डिजायर्स को कंप्लीट करने के लिए वो काम करता था।
Okay.
तो चारों पदा एक्टिव थे सतयुग में। फिर जब दूसरा युग आया त्रेता युग, उसमें तीन एक्टिव हुए, एक पद वहां पे थोड़ा सा गड़बड़ाने लगा, हिलने लगा, लोगों की मतलब चेंजेस, रिवॉल्यूशन हो रहा है सोसाइटी में बहुत, अभी मैं आऊंगी इसके ऊपर भी वो कैसे हुआ, ठीक है ना।
Just because of humanity? Okay. अच्छा, ठीक है।
तो एक पद थोड़ा सा डगमगाने लगा। इसको और मैं बताऊं आपको, बड़ा इंटरेस्ट, आपको बहुत मजा आएगा।
प्लीज प्लीज मैम प्लीज, हाँ बहुत बहुत इंटरेस्ट आ रहा है मेरे को।
आज जो हमारी गौ माता को कितना ज़्यादा हमारे इसमें हिंदुज़म में इतना ज़्यादा मान सम्मान दिया जाता है, उनकी ये जो चार मैं पदा बता रही हूँ, ये गाय माता के चार पैर से भी देखा गया है।
हाँ, सही बोल रहे हो।
इसीलिए उनको धर्म का, हमारे धर्म में इतनी ज़्यादा पूजनीय बताया गया है।
ओके।
तो वहाँ से भी इसका बहुत कनेक्शन है। फिर उसके बाद में जब आपका द्वापर युग आया तो दो बहुत एक्टिवली काम किए, दो आ, मतलब पदा, एक तो धर्म वाला, धर्म पे ही बात हुई वहाँ पर, कृष्ण भगवान ने धर्म धर्म के बारे में ही ज़्यादा अपनी चीज़ें बताई, धर्म को ही एक्टिवली काम किया गया, ठीक है ना, और धर्म के बाद पे मोक्ष पे काम किया गया।
हम्म हम्म। राइट। ओके।
गीता में जितनी भी चीज़ें हैं वो सब चीज़ें इस पे ही चली, ठीक है। अब kalyug के अंदर सिर्फ एक ही पदा स्ट्रांगली काम करता है आदमी का, बाकी तीन पदा उसके खराब है।
वो क्या है?
जैसे कि ये सबके ऊपर है, आपके ऊपर, मेरे ऊपर, सबके ऊपर।
ठीक है। हम्म।
कोई बहुत ही मतलब बोलते हैं ना कि मेंटली फिजिकली बहुत स्ट्रांग आदमी है तो उसके दो पदा काम कर सकते हैं, या जो बहुत हायर पर्पस के लिए काम कर रहे हैं, जो लोग जो एक बहुत एक ह्यूमैनिटी के लिए काम कर रहे हैं, ह्यूमैनिटेरियन वर्क कर रहे हैं, मतलब उनका पर्पस ही कुछ अलग है, उनका तो मतलब खुद के लिए तो हट ही गया है दिमाग, अब अब वो कुछ और ही लेवल पे काम कर रहे हैं, तो उनके दो पदा या दो पदा काम कर जाएंगे, ठीक है। अब आप भी देखिए कि अगर मैं आपको आज बोल दूं कि आप है ना सिर्फ मोक्ष वाले पे आप काम करो, तो अगर आप मोक्ष पे काम कर रहे हो तो आप क्या तीन, अगर आप सब छोड़ के चल जाओ अभी तीर्थ स्थान पे, तो आपका ये सब चीज़ें कैसे चलेंगी?
हम्म, नहीं चलेगी।
तो आप एक ही पे काम कर रहे हो, अभी किस पे कर रहे हो? अर्थ पे कर रहे हो और काम पे कर रहे हो। काम मतलब एक्शन कर रहे हो।
ओके।
एक्शन क्यों कर रहे हो? अर्थ के लिए, पैसा है उससे।
करेक्ट।
तो ये अभी की प्रॉब्लम है इस kalyug की कि एक ही पदा आपका स्ट्रांग है, बाकी जो तीन जो टांगे हैं ना वो वीक हैं, अभी वीक है, वो मजबूत नहीं है।
ओके।
अब वो वीक है तो क्या होता है, इम्बैलेंस हो रहा है लाइफ में, ऊपर नीचे हो रही लोगों की लाइफ।
हम्म।
अब अब उसके सॉल्यूशन के लिए वो अलग अलग चीजें पकड़ रहे हैं, वो कुछ भी हो सकती है, वो astrology हो सकती है, वो vastu हो सकती है, वो हीलिंग हो सकती है, वो स्पिरिचुअल सेंटर्स हो सकते हैं, वो आपके पब हो सकते हैं, वो आपके बार हो सकते हैं, वो कुछ भी हो सकता है,
करेक्ट। हम्म।
क्योंकि वहां पे वो स्पेस खाली है। बहुत बहुत पैसा कमा लिया, मुझे बताओ पैसा कमाने के अंदर खुशी आ जाएगी क्या? नहीं आएगी ना। बहुत सारे लोग देखे बहुत पैसा कमाने के अंदर छोड़ देते हैं या कहीं मोक्ष पे चले जाते हैं,
ऐसा क्यों होता है? ये एक ना सॉरी मैं आपको बीच में कट कर रहा हूँ क्योंकि ये इतना इंटरेस्टिंग टॉपिक लग रहा है मेरे को।
क्योंकि हाँ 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 नहीं नहीं बिल्कुल आप हाँ हम्म
आज की डेट में लोग बाग अ, सिर्फ एक ही जगह भाग दौड़ चल रही है कि कमा, अच्छा इसको पता, ओके, कि पैसा कमाना, पैसा कमाना, आफ्टर अचीवमेंट की ओके ये मैंने कर लिया, अब बंदा ढूंढ रहा है यार शांति नहीं है यार लाइफ में।
वही वही पदा पदा बोल लो इसको। हम्म। तो हमारे भाई हर जगह ये तो लिखा है बैलेंस, तो बैलेंस कहाँ है ना? तो इसलिए kalyug में एक पदा आदमी का स्ट्रांग रहता है, एक टाइम पर, एक टाइम पर।
हम्म।
मैं ये नहीं कहती कि पूरी ज़िंदगी एक ही रहेगा, एक टाइम पे वो एक ही पदा को लेके चल पाता है, बाकी तीन उसके वीक चलते हैं।
बट क्या आज की डेट में kalyug में एक इंसान चारों पदा को एक्टिव कर सकता है?
हम्म। बहुत मतलब पॉसिबल नहीं है। मैंने बताया ना, वो लोग कर सकते हैं जो बहुत एक अलग ही पर्पस के लिए काम कर रहे हैं, बाकी पॉसिबल नहीं है एक नॉर्मल आदमी की, क्योंकि हम यहाँ पे ज़्यादा लोग वो हैं जो हम जैसे लोग हैं, तो बड़ा ही मुश्किल है आज।
ओके।
मतलब आप देखिए ना कि सुबह आपको आज कोई बोले कि यार मैं मेडिटेशन भी कर लूँ, मैं मंदिर भी चल जाऊँ, मैं दा, दान पुण्य धर्म भी कर लूँ, फिर मैं अपने काम पे भी आ जाऊँ, क्या आपके लिए पॉसिबल हो पाएगा? चारों चीज़ें आप रोज़ सुबह से लेकर शाम तक कर लो, ये रोज़ कभी कभी कर सकते हो आप।
कभी कभी कर सकते हैं, राइट।
तो इसका आपका जो आपने अपने से पूछा भी कि क्या कर सकता है, तो हाँ मैं ये भी कहूँगी, मना नहीं करूँगी, लेकिन अगर ये सुनने के बाद में इंसान को खुद को अंदर रियलाइज़ होगा कि हाँ मैं कर सकता हूँ, मैं धर्म पे भी काम कर सकता हूँ, मैं मोक्ष पे भी काम कर सकता हूँ, मैं अर्थ पे भी काम कर सकता हूँ और मैं धर्म पे भी काम कर सकता हूँ, चारों पे कर सकता हूँ।
हम्म।
उसको टाइम मैनेजमेंट बोल सकते हैं आप।
ओके।
टाइम मैनेजमेंट करके कर सकते हैं ना कि यार ये टाइम में मैं ये काम कर लूँगा, ये टाइम में मैं ये काम कर लूँगा। लेकिन वो कब होगा? जब उसको इन चीज़ों की नॉलेज होगी।
करेक्ट।
जब नॉलेज ही नहीं होगी तो वो कैसे कर लेगा? नॉलेज नहीं है इसलिए तो आदमी फिर परेशान हो जाता है बहुत ज़्यादा।
ओके।
नहीं तो क्या होता है कि ये सब चीज़ें भी, मतलब vastu astrology भी एक ऐसी फील्ड है ना, बड़ी मतलब बहुत डिफरेंटली ये काम करती है ये चीज़ें, ठीक है ना। मैंने इतने लोगों का काम किया, बहुत लोग जो मेरे पास में आए वो बोले कि मैम हम तो पहले इन चीज़ों को पता नहीं मानते ही नहीं थे, फिर जब प्रॉब्लम आने लगी ना तो हमको कई लोगों ने बोला कि है ना आप अपने घर का vastu दिखाओ, पहले तो आपके साथ में ये दिक्कतें नहीं थी, अचानक से आप इतने परेशान रहने लग गए, घर में इतनी बीमारियां भी आ गई, लॉस भी चल रहे हैं बिजनेस में, तो हम तो मानते नहीं थे इन चीज़ों को, पर लोगों ने इतना फोर्स किया भाई दिखाओ कुछ तो घर में दिक्कत है या आपकी जन्म पत्रिका में दिक्कत है, कोई टाइम ख़राब आया होगा, साढ़े सात ही आ गई होगी, कुछ कुछ। तो फिर हमको लगा कि चलो यार जब सारी चीज़ें हमने कर ली, ठीक नहीं हो रही चीज़ें, एक ह्यूमन ब्रेन आदमी ने लगा लिया पूरा अपना जितना वो लगा सकता था, अब ठीक नहीं हो रही है, तो फिर क्या बचता है एंड में? फेथ और ट्रस्ट।
हम्म।
आप मंदिर जाते हो तो वहाँ पे आप दिमाग नहीं लगाते हो, वहाँ पे आपका यहाँ यहाँ से काम कर चल रहा होता है, यहाँ से नहीं चल रहा होता है।
हाँ।
अच्छा ये गणेश जी क्या ऐसे क्यों बैठे हैं, ये हनुमान जी ऐसे क्यों बैठ गए थे, ये ऐसे, आपका फेथ और ट्रस्ट यहाँ से आ रहा होता है। तो ये पूरी चीज़ें फेथ और ट्रस्ट पे काम करती है, और ह्यूमन ब्रेन जो है वो इंटेलिजेंस पे काम करता है। जब इंटेलिजेंस का पीक पहुंच जाता है, आदमी ने अपनी सारी ताकत लगा दी, यार मेरी चीज़ें, मतलब मैं तो इतना इंटेलिजेंट, मेरे पास में इतनी डिग्रियां, मैंने इतने लोगों को मैनेज किया है, मेरे को प्रॉब्लम कैसे आ रही है आज, मेरे को तो आ ही नहीं सकती है।
ओके।
फिर वो कहाँ जाता है? फिर कुछ ना कुछ सॉल्यूशन ढूंढता है। फिर वो मंदिर भी जाना चालू करेगा, दान पुण्य भी करेगा, जो भी उसको कोई एक कोई astrologer या Vastu वाला या कोई भी उसका गुरु, कोई भी उसको जब कोई ऐसी चीज़ें बताएगा तब वो चालू करेगा।
हम्म।
धीरे धीरे अगर उसकी पत्रिका में भी ये सब चीज़ें उसको डिवाइन ग्रेस मिलनी है तो धीरे धीरे ऑटोमेटिकली वो ट्रांसफॉर्म होता चल जाएगा towards faith, towards trust, towards spirituality.
Okay.
तो धीरे धीरे वो जो शांति बोला कि शांति नहीं है, वो आने लग जाएगी।
दो सवाल हैं इस पे।
हम्म।
<clears throat> एज ए कॉमन मैन ही पूछ रहा हूँ।
हम्म हम्म।
<clears throat> आज की डेट में अगर किसी के घर में बीमारियां बहुत बढ़ रही है, दूसरा फाइनेंशियली प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है, ठीक है, लोग बाग आज की डेट में मुझे लगता है ये दो कॉमन ऐसी चीज़ें हैं, इनसे परेशान है, ठीक है, रिलेशनशिप प्रॉब्लम है, ठीक है, एग्जैक्टली।
हम्म। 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 दो चीज़ें, हाँ, दो रिलेशनशिप प्रॉब्लम बहुत है, सबसे ज़्यादा रिलेशनशिप है।
कहीं ना कहीं घर में होता है ना कि एक, एक लाइक हस्बैंड वाइफ में नहीं बन रही है, घर में झगड़े हो रहे हैं। अगर मैं इन तीनों प्रॉब्लम को आपके सामने रखूं तो एज ए vastu कंसल्टेंट आपका इस पे क्या रेमेडी होगी या किस तरीके से आप इनको बताओगे कि ये चीजें इस तरीके से खराब हो रही है?
हम्म। हम्म। हाँ, ठीक है। खराब होती है। देखो कि आ, Vastu में डायरेक्शन सभी को पता है कि ये ये डायरेक्शंस होती हैं, ठीक है ना।
हम्म।
मैं इसको और भी थोड़ा सा और हट के देख रही हूँ यहाँ पे, ठीक है।
हम्म, हम्म।
तीन चीज़ें काम करती हैं, रजस, सतव, रजस और तमस। सतव जो है वो सात्विक गुण है, रजस जो है वो एक्शन, ठीक है, और तमस जो है वो माइंड का डलनेस है, मतलब इग्नोरेंस है, डार्कनेस है, ठीक है।
ओके। ओके।
तो आदमी के लाइफ में ये तीन चीज़ों के लिए वो स्ट्रगल कर रहा होता है। तो वो जब भी कोई भी मेरे पास में आता है, ठीक है, तो उसकी बॉडी लैंग्वेज, उसके बात करने के तरीके से, उसके घर के चार्ट से, उसके birth chart से वो सारी चीज़ें दिख जाती कि इस इंसान का क्या इम्बैलेंस है।
हम्म। और वहां पर ग्रह भी मुझे लगता है बहुत मे-, मेजर है ना?
ग्रह, ग्रह तो इंपॉर्टेंट रोल प्ले, आपके ग्रह कौन से किस कौन से सत्व में बैठे हैं, रजस में बैठे हैं, तमस में, ये आपके ग्रह नक्षत्र सब बता देते हैं।
हम्म। ओके।
तो आपने उसकी एक कैलकुलेशन करके मैंने अलग रख ली।
हम्म।
फिर मैंने घर का मैप देखा, मैप में क्या इम्बैलेंसेज हैं, उससे पता चल गया कि तीन गुण में से कौन सा इम्बैलेंस है, और उसको भी बिल्कुल टैली करने के लिए उस इंसान की बॉडी लैंग्वेज, बात करने का तरीका, वो सब बता देगा ये इम्बैलेंस है। अब क्या करा मैंने, सिंपली उन सब चीज़ों को अलाइन कर दिया जो इम्बैलेंसेस थे। एग्जाम्पल के लिए किसी का रजस इम्बैलेंस है, फायर एलिमेंट है वो, तो उसका साउथ और साउथ ईस्ट इम्बैलेंस होगा, ठीक है।
ओके।
अभी मैंने उसका सिर्फ चार्ट देखा है और मुझे पता है वो इंसान क्या बोलने वाला है। वो यही बोलेगा कि मैं जो भी काम करता हूँ ना, मेरे सारे काम अटक जाते हैं, ब्लॉक हो जाते हैं, मेरे मेरे पैसे ब्लॉक हो जाते हैं।
हम्म।
मैं किसी को फ़ोन करता हूँ तो वो जवाब ही नहीं देता पलट के। मैं कोई भी बिजनेस करने जाता हूँ तो वो काम बीच में अटक जाता है, या मैं काम छोड़ देता हूँ, पार्टनरशिप ब्रेक हो जाती है, शादी नहीं हो पा रही है, रिश्ते ही नहीं आते हैं। फायर एलिमेंट इम्बैलेंस है, रजस इम्बैलेंस है उस इंसान का, फायर नहीं है उसके अंदर। तो वो बॉडी लैंग्वेज से भी कैसे बात करेगा, बहुत जल्दी जल्दी बात करेगा, उसको एक एंग्जाइटी होगी, जल्दी जल्दी जल्दी, क्योंकि फायर इम्बैलेंस है।
हम्म।
उसको मैं सिंपली पूछूंगी डाइजेस्ट आपको मतलब डाइजेशन में प्रॉब्लम रहती है? तो बोलेगा हाँ इश्यूज हैं। इससे और क्लैरिटी आ गई कि इनके घर में Vastu में भी साउथ और साउथ ईस्ट इम्बैलेंस है। सिंपली मैं वहाँ जाऊँगी, वहाँ सबसे पहले देखूंगी वाटर एलिमेंट है क्या, क्योंकि फायर को डिस्ट्रॉय कौन करता है, पानी डाल दोगे तो वाटर इम्बैलेंस कर रहा है।
पानी डाल दो तो वो हाँ, करेक्ट।
वहाँ के उस कलर, वो कलर्स देखूंगी, वाटर एलिमेंट देखूंगी, वहाँ पे क्या वो साउथ ईस्ट क्या कट है क्या, पूरा एरिया बना हुआ ही नहीं है क्या, उसमें एरिया कट होता है Vastu में, या बढ़ा हुआ है क्या, या कम है क्या, ऐसे सब इम्बैलेंसेस देखूंगी, साउथ ईस्ट को ट्रीट करूंगी, उसकी वो चीज़ें अलाइन, मतलब उसका जो रजस प्रॉपर्टी जो गायब थी या जो इम्बैलेंस थी फायर एलिमेंट, वो जैसे ही अलाइन होगा ऑटोमेटिकली वो इंसान की बॉडी लैंग्वेज, बात करने के तरीके में भी उसको ठहराव आ जाएगा।
ओके।
अभी उसको परेशानी, क्योंकि एक्शन तो कर रहा है लेकिन कोई रिजल्ट नहीं आ रहे, वो भाग रहा है, कभी किधर भाग रहा है, कभी किधर भाग रहा है, ऐसे लोगों के एक्सीडेंट्स हो जाते हैं आए दिन, क्योंकि जल्दीबाजी में क्या होगा, ये सब चीज़ें होती हैं।
हम्म हम्म।
तो फायर इम्बैलेंस है।
करेक्ट।
और ऐसे लोगों को अपनी लाइफ में ना बहुत पैसा कमाना होता है, उनको मतलब फेम चाहिए, लाइमलाइट में रहना है उनको, अब वो सब मिलता नहीं तो एंग्जाइटी लेवल और बढ़ता चला जाता है। तो यहाँ पे तो मैंने Vastu की चीज़ें ठीक करी उसकी, साउथ साउथ ईस्ट ठीक करा, ठीक है ना, और ठीक करने के तीन चार महीने बाद में फिर उसको थोड़ा और अच्छा लगने लगता है कि हाँ अब तो यार कुछ बदलाव आया मेरी ज़िंदगी के अंदर, बड़ा ईज आया अब।
हम्म हम्म हम्म।
तो फिर और भी हायर लेवल पे और फिर रेमेडी चीज़ें हैं, देवता हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं, उस पर भी काम होता है उस।
हम्म। तो आई थिंक ये ये सॉरी ये चीज़ें कनेक्ट करती हैं जो आपने अभी बताया था कि आपको अपने दो पद एक्टिव करने हैं।
हाँ हाँ। हम्म, ये सब चीज़ें हेल्प कर रही है उसको कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं।
Okay got it got it. Okay.
ऐसे ही अगर किसी का Vastu में कोई मेरे पास में आया, इवन फ़ोन पे पता चल जाता है, वो आदमी, कई लोग इतना धीरे धीरे बोलेंगे, उसको लगेगा मेरा दुनिया में कोई नहीं है, मैं बहुत अकेला हूँ, उसका वाटर एलिमेंट ख़राब है
हाँ ओके।
और नॉर्थ ख़राब है उसका।
ओके।
बॉडी में अगर वो सामने आ जाएगा तो फैटी होगा बहुत ज़्यादा, स्वेलिंग रहेगी फेस के ऊपर उसके, हैंड्स पे स्वेलिंग रहेगी उस इंसान के। अपनी बात को कंप्लीट करने से पहले उसका गला ऐसे रुंध जाता है ना कई लोगों का, बोल ही नहीं पाते हैं, इमोशनल ब्लॉकेजेस हैं उसको, तो नॉर्थ ख़राब है।
हम्म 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 बोल ही नहीं पाते राइट।
वो आदमी यही बोलेगा कि मैं ना कोई भी बिज-, मतलब मेरे पास है ना क्लाइंट नहीं आते हैं, मेरे पास कस्टमर, मेरी कोई बात ही नहीं सुनता है, मैं किसी को समझाना चाहता हूँ अपने आइडियाज़ तो कोई समझ ही नहीं पाता है उसको। वाटर एलिमेंट इम्बैलेंस है, वो उसके चार्ट में भी दिखेगा, वो उसके घर में भी दिखेगा। अब सिंपली घर की रेमेडीज़ कर दी Vastu में, अब अगर उसके birth chart की बात आई तो मैं उसके वाटर एलिमेंट्स ख़राब है तो मैं वाटर के रिचुअल्स बता दूंगी, सूर्य को जल चढ़ाओ, शिव जी को जल चढ़ाओ, वाटर बैलेंस होना स्टार्ट हो जाएगा।
ओके।
फायर खराब है तो मैं बोलूँगी फायर के रिचुअल्स करो, हवन करो। ये सारी चीज़ें साइंटिफिक है हमारे धर्म के अंदर, सब कुछ। आपको आपको लग, आपने सुना ही होगा, हमारे जो हमारे पेरेंट्स हैं, हमारे जो पूर्वज हैं, आज के लोग हैं ना, गाय को चारा खिला रहे हैं, पक्षी को दाना डाल रहे हैं, या कोई भी ऐसे काम कर रहे हैं, वो किसी के बताने से कर रहे हैं, अरे आपका टाइम ख़राब चल रहा है, आप ये काम करो आपका अच्छा हो जाएगा। लेकिन हमारे जो पेरेंट्स थे, जो हमारे पूर्वज थे, वो उनका डेली रूटीन में थी ये चीज़ें,
तो ये मेरे सवाल का जवाब हो गया कि अभी Vastu पे हम इतना इतना डिस्कशन, इतना डीप स्पिरिचुअल की तरफ क्यों जा रहे हैं, क्योंकि हमारे पूर्वज ये चीज़ें पहले से कर रहे थे और हम आज की डेट में जो यंग जनरेशन है या हम ही हैं, हम लॉजिक के साथ चल रहे कि जब हमारे साथ प्रॉब्लम होगी तब हम उसका सॉल्यूशन ढूंढेंगे।
पहले से कर रहे थे। हम्म, हम लॉजिक के साथ चाहिए हमको। हाँ, तब हम करेंगे, क्योंकि हमारे ऋषि मुनियों ने, भाई आप एक एक को तो नहीं समझा सकते ना, ये ये विद्या ऐसी कि सबको सबको नहीं पता है ये, मतलब हर आदमी नहीं पढ़ रहा है अपने चार्ट बैठकर कि मेरे कौन सा ग्रह किसमें बैठा हुआ है, क्या है।
ओके।
तो हमारे ऋषि मुनि ने क्या कर दिया, इसको बहुत सिंप्लीफाई करने के लिए ऐसी सारी रेमेडीज उनके डेली रूटीन में डाल दी। जल चढ़ाना सूर्य के, गाय को चारा खिलाना, रोज रोटी निकालना गाय के लिए, कुत्ते को खिलाना, कबूतर को दाना डालना, और ये सब बहुत पावरफुल रेमेडीज ये सब ग्रहों की।
हम्म। और आई थिंक इसी से अगर आप, होता है ना, लेट्स एग्जांपल, एक एग्जांपल देता हूँ मैं कि एक न्यू बोर्न बेबी हुआ, ठीक है, हमें उसके घिरे हमने देख लिया, जैसे नॉर्मल गांव में हम पंडितों से दिखवाते हैं, फिर उसके कर्म, जिसको हम कर्मा भी बोलते हैं, तो कर्मा कनेक्ट करता है आपको, correct me if I am wrong, karma connect करता है आपको ग्रहों से, कि जैसे आपके कर्म होंगे वैसे आपके ग्रह रोल प्ले करेंगे।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म। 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 हाँ हाँ बिल्कुल। हम्म बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट है ये। इसमें भी अगर मैं बात करूँ थोड़ा सा कर्मा के ऊपर, तो देखो तीन तरह के कर्माज हैं।
प्लीज बताओ ना। हाँ हाँ। हम्म।
एक है आपके संचित कर्मा, जो आपके कई पास्ट लाइफ के संचित कर्मा है, ठीक है।
हम्म।
एक है आपका प्रारब्ध कर्मा, जो जस्ट आपका जो पास्ट लाइफ थी वो कर्मा, और एक है चलायमान कर्मा, जो अभी मैं कर रही हूँ, अभी हम कर रहे हैं, जो एट जैसे अभी मैं ये आपसे बात कर रही हूँ, ये मैं कर्म कर रही हूँ, तो ये अभी के कर्माज हैं, ठीक है।
हम्म। ओके।
संचित कर्मा का जो लेखा जोखा है ना, वो एक नॉर्मल आदमी उसको नहीं पढ़ सकता, नहीं जान सकता। वो कोई बहुत सिद्ध पुरुष हो वो ही उसको, उस संचित कर्मा को आपके देख सकता है या उसको कटवाने में मदद कर सकता है।
ऐसा क्यों? अच्छा, ओके।
बहुत कोई सिद्ध पुरुष हो तो, नॉर्मल आदमी नहीं कर सकता।
ओके।
लेकिन इसको भी आप देखो कि मतलब ये कितनी पावरफुल साइंस है। मैं जब जब इसके बारे में मैं भी बात करूँ तो मेरे को एक वो शिवरिंग सी हो रही है कि कैसे उस टाइम पे हमारे ऋषि मुनियों ने इतनी चीज़ों को रिसर्च करके इतना उसको डाइसेक्ट करके इतने इजीली एक ह्यूमन मतलब आ, मतलब लोगों के लिए सर्व करके दे दी कि तुम इसको लाइफ को ईज बना के तुम जी सकते हो।
मैम मेरे <laughs> गूज़बम्प्स आ गए। हाँ, सीरियसली। बट वो चीज़ें खराब हो रही हैं हाँ।
लेकिन हम पढ़ते नहीं है, जानते नहीं है डीपली। और क्या हुआ बीच में बहुत सारी चीज़ें हमारे धर्म के साथ में भी हुई, छेड़छाड़ हुई, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
तो जिसका जो भी भुगतान है वो जनरेशन अभी भोग रही है, लेकिन धीरे धीरे लोगों को अब उसके प्रति अपना लव और केयर जग रहा है अब अपने धर्म के लिए, ठीक है ना। अब लोगों में वो रिवॉल्यूशन आ रहा है, ठीक है।
हाँ।
तो क्या हुआ कि संचित हो गया, प्रारब्ध हो गया और अभी के कर्म हो गए। तो जो प्रारब्ध है ना, सिर्फ एकमात्र ज्योतिष शास्त्र है जिससे आप अपना प्रारब्ध पता कर सकते हो, बाकी कोई शास्त्र नहीं है। और ये वेदों में भी लिखा गया है क्योंकि वेद का ही पार्ट एक astrology भी है, ठीक है।
हम्म।
तो सिर्फ astrology पे ही बता, एक यही शास्त्र है ज्योतिष शास्त्र जिससे आप प्रारब्ध कर्मा को पढ़ के आप समझ सकते हो कि मेरे को किस एरिया में कर्मास मेरे हार्ड रहेंगे, कहाँ पे मेरे कर्मास अच्छे रहेंगे, कहाँ पे मेरे को दुख मिलेगा, कहाँ पे मेरे को सुख मिलेगा, किन लोगों से दुख मिलेगा, किस परिस्थिति में मिलेगा, कहाँ मिलेगा और किस परिस्थिति में सुख मिलेगा, किन लोगों से मुझे सुख मिलेगा। ये सिर्फ एक ज्योतिष शास्त्र से पता लग सकता है आपकी चार्ट से। और उसके भी भाव हैं, उसके भी ग्रह हैं, उसके भी राशियां हैं। और मैं आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊं, इसके अंदर एक जब आप एक, एक चार्ट बनाते हैं किसी का तो उसमें बारह ग्रह होते हैं।
प्लीज मैम। हम्म।
तो एक छठा ग्रह, ग्रह मतलब हाउस होता है, सिक्स्थ हाउस को बोलते हैं, वो आपके सारे षड रिपुओं का होता है। मतलब षड रिपु मतलब आपके क्रोध, काम, है ना, ईगो, ये सब आपके यही वो हैं सारे रिपुस, एनिमीज यही हैं आपके, और तो कुछ है नहीं, ठीक है।
अच्छा हाँ। करेक्ट।
तो छठे भाव के अंदर कुछ राशियां होती हैं, अगर मूवेबल राशियां आ गई वहां पर, मतलब थोड़ा सा मैं समझाने पाने में शायद मुझे लगता है मैं इजीली, हाँ कॉमन में समझा रही हूँ कि अगर वहाँ पे कुछ मूवमेंट वाली राशियाँ होती हैं, मूवेबल राशियाँ बोलते हैं, अगर वो आ गई और आपने कुछ भी छोटा सा भी कोई दान पुण्य धर्म पूजा कर ली तो वो कर्म आपके कट जाएंगे और आप ईज हो जाओगे।
आप बिल्कुल ऐसे कॉमन उसमें समझाना हाँ।
जैसे कई लोग हैं, आपने सुना होगा कि यार मैं ना, मेरे को किसी ने बताया था कि आप उस मंदिर में चल जाओ, वहाँ पे मान्यताएं पूरी हो जाती है और आपकी जॉब लग जाएगी, आपकी बीमारी ठीक हो जाएगी, और मैं गया, मैं तो ठीक हो गई। तो आपने मेरे से सुना, आपको लगा इनकी ठीक हो गई, मेरे को भी जाना चाहिए वहाँ पर, आप भी वहाँ चले गए, चले बहुत जा रहे हैं ना लोग, वैष्णो देवी जा रहे हैं सुन सुन के कि अरे मेरा ये हो गया था, मेरा धर्म के मतलब अपने फेथ के पीछे।
देखा देख तो करते ही हैं लोग हाँ। हाँ। हम्म।
अब आप भी गए लेकिन आपको तो नहीं हुआ कुछ भी, फिर आपको लगा पता नहीं यार एक बार और चलता हूँ, फिर आप दोबारा गए, दोबारा भी कुछ नहीं हुआ, आप पांच बार चले गए फिर कुछ नहीं हुआ, आपका फेथ डगमगा गया वहाँ पे, आपने जाना छोड़ दिया कि यार कुछ नहीं होता ये सब, ऐसे कोई मंदिर जाने से कोई चीज़ें पूरी होती है क्या ये वो। लेकिन उसका आंसर आपके चार्ट के अंदर है। अगर आपके छठे भाव में फिक्स राशियां हैं ठीक है ना, जैसे टॉरस फिक्स राशि है एक, ठीक है ना, ऐसे फिक्स राशियां अगर आपकी पड़ रही है तो आपके प्रारब्ध के कर्मा इतने खराब थे, आपने इंटेंशनली किसी को इतना परेशान किया है कि इस जन्म में आपको कोई सॉल्यूशन मिलने वाला नहीं, चाहे आप कोई भी मंदिर चल जाओ, कोई भी धर्म कर लो, तो वो लोग क्या बोलते हैं, ये सब साइंस काम नहीं कर रही है। भाई तुम इस साइंस पे ब्लेम मत करो, तुम अपने कुछ सेल्फ रियलाइजेशन करो कि तुमने ऐसे क्या कर, कर्म करे।
ओके।
तो वो फिक्स कर्मा है उसके, वो कितना भी कुछ भी करवा लो कोई ग्रेस नहीं मिल सकती, कोई गुरु की ग्रेस हो उसको तो ठीक हो सकता है, लेकिन मूवेबल राशियों में फटाफट से वो कर्मा वो हो जाएंगे, ठीक है ना, और डुअल राशियां होती हैं उसमें भी फटाफट से वो ख़त्म हो जाएंगे। तो कई लोग होते हैं यार हाँ मैंने Vastu करवाई थी, मेरे तो फटाफट से बहुत अच्छा हो गया था, मैंने astrology के वो हमारे वो astrologer ने ना वो कुछ रेमेडी बताई, मैंने वो किया और मेरे तो सब ठीक हो गई, प्रॉब्लम गायब हो गई। इसके पीछे ये साइंस है। और कई लोग होते हैं मैंने तो बहुत सब कुछ कर लिया, अब तो मैं किसी के पास भी नहीं जाऊंगा, मैं सब कुछ कर चुका हूँ। कई लोग सुने होंगे आपने, सारे तो जेम्स पहने रखे होते हैं, कितने astrologer के पास में जा चुके होते हैं, सारा ज्ञान उनको होता है, फिर बाद में एंड में बोलते हैं यार मेरे को तो कुछ रिजल्ट मिलते नहीं है, ये साइंस शायद काम नहीं करती।
हम्म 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 हम्म।
लेकिन एक्चुअल में उसका आंसर ये है कि उनके उस भाव में कुछ फिक्स कर्मा है जो इस जन्म में उनको भोगने ही पड़ेंगे, वो परिस्थिति से आदमी निकल ही नहीं सकता। दस साल केस चलना है, उसमें पिसना है तो पिसेगा।
जैसे हम्म।
बीस साल कोई बीमारी में बेड रिडन होना है तो बेड रिडन होना पड़ेगा, वो कर्म उसको भोगने पड़ेंगे। मतलब इतने फिक्स हैं वो कर्म।
माय गुडनेस यार।
ये सारी चीजें सिर्फ ज्योतिष शास्त्र से ही पता चल सकती है और आराम से रीड कर सकते हैं,
ओके।
देखते ही पता चल जाता है चार्ट में कि ये प्रॉब्लम कितने समय रहेगी इसके पास, कितनी जल्दी चल जाएगी। इवन मंदिर कोई बहुत और भी मैं बात करूं तो सिर्फ मंदिर भेजने से ही, कोई कोई मंदिर भेजने से ही वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। जैसे किसी का लिब्रा साइन खराब होता है ना, रिलेशनशिप का साइन है वो तुला राशि, वो अगर ख़राब होती है तो रिलेशनशिप में प्रॉब्लम रहती है।
हम्म हम्म।
तो कामाख्या देवी जो है वो वहाँ का एनर्जी सेंटर है, वो दो तीन बार वहाँ जाएगा उसको रिजल्ट आ जाएंगे सामने, शादी हो जाएगी क्योंकि रिलेशनशिप मैरिज भी है, किसी के साथ में पार्टनरशिप भी है, या फिर जनरल रिलेशनशिप भी लोगों के साथ, तो कामाख्या वहाँ का एनर्जी सेंटर है।
ओके।
ऐसे हर राशि का एक एनर्जी सेंटर है। कर्मा के ऊपर हम बात कर रहे थे, ठीक है, तीन कर्मा मैंने यहाँ पे आपको बताया।
हम्म।
इसका एक एग्जाम्पल मैं वापस से लेती हूँ, Honey Singh, ठीक है, एक टाइम पे इतना सारा पॉइजन, मतलब इतनी सारी नेगेटिविटी लाइफ के अंदर, उसको ओवरकम किया, लेकिन वो कर्मा कहीं ना कहीं आ, या तो मूवेबल साइन में था या डुअल साइन में, जो मैंने अभी बताई पूरी थ्योरी, वो दृढ़ नहीं था, वो फिक्स कर्मा नहीं था।
ओके। हम्म हम्म।
फिक्स कर्मा होता तो ये वापस से नहीं comeback हो पाता।
ओके।
मतलब वो कर्मा था, कुछ टाइम पीरियड के लिए था, लेकिन वो कर्मा एक्सट्रीम पेनफुल था।
ओके।
ठीक है ना, आप गहरे गड्ढे में थे जहाँ से निकलने के चांसेस नहीं है, लेकिन फिर भी वहाँ से निकले, कम बैक हुआ। और जैसे मैंने बताया उनके बहुत सारे ग्रह जो हैं वो एक्वेरियस में रूल करते हैं। एरी साइन है, एरी का कनेक्शन म्यूज़िक इंडस्ट्री से बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। और क्योंकि अभी रेट्रो है सैटर्न, तो जितनी भी पुरानी चीज़ें, रेट्रो मतलब वापस से रिवर्सल होना चीज़ों को, पुरानी चीज़ें वापस से बैक होके आना, पुराने कर्मास बैक होके आना, पुराने लोग बैक होके आना, पुरानी यादें बैक होके आना, मेमोरीज बैक होके आना। अभी इस टाइम पे आपके पास में भी अगर आप गौर करोगे, मैं बता के जा रही हूँ, अभी इस टाइम पर आ, आपके पास में पिछले तीन चार महीने से पुरानी चीज़ें अगर आप बैक में जाओगे तो बहुत सारे लोगों के ईमेल आए होंगे, फ़ोन आए होंगे, जो पुराने पुराने कहीं मिले होंगे आपको लोग, है ना, लोगों की चैट हुई होगी, कहीं लोग बाग मिल गए होंगे, पुराने कोई काम जो आपने छोड़ा होगा, सोचा होगा कोई आइडिया, उस पर आप रिवर्क कर रहे होगे अभी इस वक्त,
हम्म। हम्म वो तो मैं कर रहा हूँ।
वो रेट्रो सैटर्न।
ओके।
और सैटर्न जो है ग्रहों के अंदर प्रोफेशन दिखाता है आपका, जितना स्ट्रांग आपका सैटर्न उतना स्ट्रांग आपका प्रोफेशन, क्योंकि सैटर्न आपके कर्मों का लेखा जोखा रखने वाला ग्रह है। आप ऑर्बिट में देखोगे तो सन के सब रोटेट कर रहे हैं, ठीक है, एंड में सैटर्न है सबसे आखिरी में।
ओके।
तो जब आप सोल बन के बॉडी लेके इस दुनिया में आते हो तो सबसे पहले आपको सैटर्न पकड़ लेता है, शनि, कर्मा। जब तक कर्मा अलॉट नहीं होता आप आगे के लेवल पे नहीं जा सकते।
ओके।
तो सैटर्न को कर्म कारक बताया गया है नवग्रहों में, प्रोफेशन का वो कारक है। कितने लोग आप देखते हो आपको लगता है यार ये डिजर्व करता है चीजें, लेकिन फिर भी इसके साथ नहीं हो रही है कर्म।
हाँ ऐसा क्यों होता है? ओके।
और कई लोग होते हैं इतनी जल्दी हाइट से पहुंच जाते हैं, थोड़ा सा काम करते हैं चीजें उनको रिजल्ट से मिलने लग जाते हैं, कर्म पास्ट लाइफ के कुछ ना कुछ।
हम्म।
तो यहाँ पे सैटर्न का एक्वेरियस साइन में रेट्रो बहुत सारे लोगों के लिए बहुत स्ट्रांगली काम करेगा इस टाइम पे 2025 तक। लोगों के जो पिछले काम छूटे हुए, मतलब Honey Singh का काम छूट गया था तो comeback रेट्रो है ना, वापस हो रहा है, वापस आ गए वो,
हाँ। ओके।
ठीक है। अभी आप देखो अभी इस वक्त राहु एक मतलब क्योंकि kalyug में राहु का सबसे ज्यादा बोलबाला है, ठीक है।
हम्म।
राहु अभी तक एरीज साइन में था 18 मंथ से, एरीज साइन फायरी साइन है और राहु मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट करता है। और एरीज साइन जो है ना, मेष राशि, वो आपके हेड पार्ट को दिखाती है। तो लोगों के इस वक्त धर्म को लेके सबसे ज्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट हुई है पिछले दो साल में। ये धर्म वो धर्म, लड़ाइयाँ झगड़े, ये मंगल की राशि है एरीज, लड़ाई झगड़े की राशि है।
पहले नहीं था जबकि ये? ओके।
एरीज साइन हेड को दिखाता है, राहु वैसे ही हेड को रूल करता है। तो लोगों की मिसअंडरस्टैंडिंग्स बहुत बड़ी, किसको लेकर? रिलीजन को लेकर।
अब थर्टीथ अक्टूबर को राहु अपनी राशि चेंज करेगा, पाइसीज राशि में जाएगा, वाटरी साइन है। आप देखना, आप याद करोगे मेरी इस बात को, आने वाले दो साल तक एक्सट्रीम लोग बाग क्रिएटिविटी पे और इमेजिनेशंस पे काम करेंगे। ऐसी ऐसी इमेजिनेशंस निकल के आएगी कि आप सोच नहीं सकते लोगों की, क्योंकि वाटरी साइन में राहु बहुत ही पावरफुली काम करता है, लोगों की क्रिएटिविटी बढ़ा देगा। इमेजिनेशन मतलब ऐसा लगेगा ये कहाँ से निकल निकल के आ रही है। और जो इस फील्ड के अंदर है, क्रिएटिव फील्ड में, उनके लिए बहुत अच्छा टाइम है ये आने वाला थर्टीथ अक्टूबर से लेके टिल एटीन नाइनटीन मंथ्स तक।
मेरे लिए बताओ, मेरे लिए कैसा है?
<laughs> बता तो दिया, क्लू दे दिया ना आपको, बहुत अच्छा टाइम है।
हम्म। ओके।
वाटर का इंटेक अच्छा रखो इस वक्त बहुत, क्योंकि पाइसिस राशि वाटर की राशि है और फाइव एलिमेंट्स से बताया जाता है कि जो पानी है ना उसके पास में मेमोरीज है, सिर्फ पानी के पास में।
पी लेता हूँ। हम्म। हम्म।
इसलिए जब आप पूजा करते हैं तो पंडित सबसे पहले जल देता है और जल से अभिमंत्रित किया जाता है, बोला जाता है कि आप इस जगह पे बैठे हुए हैं, आपका गोत्र ये है, आपका कुल ये है, इस वर्ष में इस जगह पे आपने ये पूजा करी, स्वाहा। मतलब वो, वो पानी के अंदर मेमोरी है, आपने जो भी एक्शन करा उसको चैनलाइज करा, स्वाहा। इसके पीछे ये है।
आपने सुना होगा ना आजकल बड़ा कि यार शनि की दशा है या कुंडली में दोष है, ये सारी चीज़ें किस तरीके से कैसे होती हैं और इन इनको किस तरीके से ओवरकम कर सकता है बंदा?
हम्म। हम्म देखो सैटर्न मैंने अभी बताया आपको प्रोफेशन आपका करियर देने वाला है, क्योंकि उसको कर्म कारक ग्रह बताया गया नवग्रहों में।
हम्म हम्म हम्म।
और सैटर्न की जब साढ़े साती आती है, बेसिकली इसमें क्या होता है, जो आपके चंद्रमा जहाँ भी जिस राशि में भी बैठा हुआ है चंद्रमा, उसके ऊपर से सैटर्न का जाना। तो क्या है, चंद्रमा क्या है, आपका माइंड है। अब सैटर्न एक बहुत ही हैवी प्लैनेट है, मैं बहुत इजी सिंपल लैंग्वेज में बता रही हूँ, ठीक है ना, ताकि एक लेमैन में समझ में आए वो चीज़।
हाँ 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 हाँ।
तो अब आप क्या है, आपके माइंड के ऊपर कोई 200 किलो का वजन रख दे, अब तक तो आप 10-20 किलो लेके चल रहे थे, अब अचानक से 100 किलो 200 किलो आ गया, तो आदमी उसको टॉलरेट ही नहीं कर पाता, वो परेशान हो जाता है, बेचैनी हो जाती है, प्रेशर क्रिएट हो जाता है, उसको लगता है ये मेरे साथ में ऐसा क्यों हो रहा है, मतलब वो लोग क्या बोलेंगे, इतना काम है कि मेरे से काम नहीं हो रहा, काम का प्रेशर। वो साढ़े साती वाला यही बोलेगा कि काम में परेशानी है। आप जिससे भी पूछेंगे ना साढ़े साती में वो क्या हुआ था, तो वो यही बोलेगा कि या तो हेल्थ की बताएगा क्योंकि कोई ना कोई कर्मा सामने आया है, या फिर साढ़े साती के प्रेशर, वर्क प्रेशर। लेकिन मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग बात बताती हूँ, जितने भी लोग बाग अपने करियर पे पीक पे गए हैं वो साढ़े साती के टाइम पर ही गए हैं, चाहे वो आपके मोदी जी हों, चाहे बहुत सारे सीएम पीएम ऐसे हैं जो अपने साढ़े साती के पीक पे ही बने थे।
हम्म।
क्योंकि साढ़े साती क्या है, सैटर्न आपको एक्स्ट्रा कर्मा अलॉट कर रहा है। क्या आप उसके लिए तैयार हैं मेंटली फिजिकली? अगर आप तैयार हैं तो आप आगे बढ़ जाओगे। आपको उस प्लेनेट ने बोला हाँ भाई बच्चा तू तैयार है, आगे बढ़। आप वहीं पे ढह हो गए कि भाई मेरे से तो ये बोझ लिया नहीं जा रहा, मैं तो कहता तो बार आप पीछे रह गए, तो आप दोष दोगे हाय साढ़े साती मैं मर गया, मेरे ये हो गया, मेरे वो हो गया। लेकिन अगर आप इसको डीपर सेंस में लोगे तो बहुत ब्यूटीफुल टाइम होता है ये साढ़े साती। प्रेशर बहुत रहता है, माइंड डिस्टर्ब रहता है, अब प्रेशर आता है तो हम परेशान हैं। और सैटर्न क्या रियलिटी की तरफ लेके जाता है आपको, और रियलिटी हमको पसंद नहीं है किसी को भी, हम चाहते ही नहीं रियलिटी देखना।
हम्म।
रियलिटी आएगी तो दुख आएगा, सैडनेस आएगी, पेन आएगा। इसलिए बोलते हैं सैटर्न और चंद्रमा का जब योग बनता है तो वो विष योग है, तो सैडनेस आ जाता है लोगों में, क्योंकि रियलिटी नहीं देखना। लेकिन रियलिटी बहुत अच्छी है, देख लोगे तो और आगे बढ़ जाओगे, आपको समझ में आ जाएगी चीज़ें, मजबूती के साथ में आगे बढ़ोगे और तो और ज़्यादा चीज़ें आप संभाल पाओगे। तो जितने भी लोग अपनी लाइफ में पीक पे गए, ये मोर देन हंड्रेड हॉरोस्कोप में मेरी खुद की रिसर्च है, साढ़े साती के टाइम पे गए।
पूरी कन्वर्सेशन जो भी हमने करी है, मुझे ना उसमें सिर्फ एक ही चीज़ अभी तक समझ आई है, और मुझे लगता है कि होता है ना कि जब आपको बहुत सारा ज्ञान मिल रहा हो, है ना, कि मैं ये भी ले लूँ, मैं ये भी ले लूँ, बट आपको सेंटर कहाँ पे रखना है, अपना फोकस कहाँ पे रखना है कि इसमें से एक ऐसी, ये मेरा ना हर एक पॉडकास्ट में से होता है, ठीक है, कि यार इस पॉडकास्ट में से ना एक मेरे को ना चीज़ ऐसी सीखनी है, और मुझे लगता है कि मैं आज अलग से सिक्सटी फिफ्थ पॉडकास्ट है मेरा ये, मैं पैंसठ चीज़ें ना अलग से सीख चुका हूँ, और इसमें से मैंने पता क्या सीखा कि साढ़े साती हो, वास्तु दोष हो या कुछ भी चीज़ हो, कर्म।
हम्म। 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 हम्म हम्म। हम्म हम्म। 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 ये सब चीज़ें आपको हेल्प कर रही है। आपका अगर ऐसा समय आया है तो एक टूल है ये कि आपको समय आया, आपने एक फटाफट से मेडिसिन ली और आगे बढ़े, उस चीज़ को समझा।
हाँ।
ये कई लोग होते हैं कि अब तो कर्म कुछ नहीं कर रहे, अब मेरा वास्तु सही हो गया ना, अब अपने आप चीज़ें हो जाएगी। मैं तो इस astrologer के पास जा रहा हूँ, मैं उसके पास जा रहा हूँ, मैं उसके, मेरे को हंसी आती है ऐसे लोगों की, भाई astrologer आपकी कर्मा की स्क्रिप्ट पढ़ रहा है वो और कुछ नहीं कर रहा है। खुश होने की जरूरत नहीं है इतना कि उसने मेरे को ये बता दिया, उसने मेरे को ये बता दिया, अरे आपके तो इतने राज हो गए, अरे आपके तो उस टाइम पे ये हो जाएगा, आप इतने पैसे आएंगे और आप फूले समा रहे हो। भाई काम कर्म करने पड़ेंगे उस hard core hard core level पे जाके, अपने आप को घिसना पड़ेगा, अपने आप को मारना पड़ेगा अगर हाइट्स पे जाना है तो। हाँ, लेकिन अगर आपके ग्रह में वो मजबूती है, ताकत है, तो वो आपको लेके जाएंगे, ये पक्की बात है।
हम्म।
वो कौन बताएगा? वो astrologer बता देगा, क्योंकि वो आपकी स्क्रिप्ट पढ़ रहा है बस, वो बना नहीं रहा है उसको, वो तो पढ़ के बता रहा है आपको कि भाई ये ये लिखा हुआ है।
करेक्ट, हाँ।
लेकिन उसके लिए चीज़ें भाई थाली रखी, खाना तो खाना पड़ेगा ना उठा के।
एग्जैक्टली, इसमें सेम ट्रस्ट वाली बात आ गई ना। अगर आपका ट्रस्ट है तो आपकी चीज़ें अच्छी होंगी, और आप अगर आपका ट्रस्ट ही नहीं है तो फिर तो आप कुछ भी कर लो।
अच्छा। और आपको एक चीज़ और बताऊं, astrology सिर्फ इस चीज़ के लिए बनी ही नहीं थी कि मेरे बच्चा कब होएगा, मेरी जॉब कब लगेगी, मैं कब सक्सेसफुल हो जाऊंगा।
इस चीज़ के लिए नहीं बनी थी,
ये बहुत बहुत आपने ये एक कंट्रोवर्शियल टॉपिक छेड़ दिया।
ये इस चीज़ के लिए नहीं बनी थी, ये इसलिए बनी थी कि मेरा इस लाइफ में आने का पर्पस क्या है, मैं किस धर्म अर्थ काम मोक्ष में मेरा सबसे ज़्यादा योगदान किस पदा पे रहेगा। आपके ग्रह, आपके नक्षत्र, आपकी राशि, वो सारी चीज़ें बताएंगे। ऋषि मुनियों ने इसको इस चीज़ों इसलिए डिज़ाइन किया था कि हम पर्पस, सोल का पर्पस की बात करते हैं ना लोग बाग, कि सोल पर्पस, ये सिर्फ एक astrology से ही पता चल सकता है कि आपकी चीज़ें, आपका स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेस क्या है।
हम्म हम्म हम्म।
तो स्ट्रेंथ को तो बढ़ाओ, वीकनेस को ओवरकम करो, ताकि लाइफ बैलेंस चले। अब लोगों के लिए सिर्फ यही, अरे मेरे मेरे बच्चा कब होएगा, बच्चा हो गया तो लड़का कब होएगा, लड़की कब होगी, जॉब में प्रमोशन कब हो जाएगा, सिर्फ इन चीज़ों के लिए इतनी पावरफुल साइंस जिससे बाहर के लोगों ने पता नहीं क्या क्या अपना क्रिएट कर दिया। यहाँ पे आके वो ज्ञान ले लेकर ले लेकर और उन्होंने एक अलग ही दुनिया क्रिएट कर दी। और हम लोग अभी भी बच्चा कब होगा, लड़का होएगा, लड़की होगी, जॉब में प्रमोशन कब हो जाएगा, मेरे पैसे कब आ जाएंगे मेरे, वो मेरा दुश्मन कौन है, वो ख़त्म होगा क्या नहीं होगा, ऐसी स्टूपिड नॉनसेंस बातें लोग बाग क्वेश्चन करते हैं और अच्छे अच्छे लोग भी करते हैं। और ये इन चीज़ों के लिए, ये भी हमको अब पढ़ पढ़ के ये बातें मुझे समझ में आई है। पहले जब इनिशियल स्टेज थी तब मैं भी सोचती थी हाँ ये इसी के लिए, लेकिन अब समझ में आता है कि भाई ये फर्स्ट स्टेप है ज्योतिष शास्त्र टूवर्ड्स स्पिरिचुअलिटी पे जाने का। पहली सीढ़ी है ये। ये शास्त्र इसलिए बनाया गया है ताकि आप खुद को समझ सको, पहले खुद को कैसे समझोगे, वो सारी चीज़ें आपकी दिखाएगी आपके ग्रह, और फिर उसमें काम कैसे करो आप। मेरा कर्म है ये। कई बार मैं इरिटेट हो जाती थी पहले कि यार लोग बाग, अरे यार अब ये फ़ोन करके अपनी दुख बताएगा, अरे ये हो गया, ये हो गया।
हम्म।
आज मुझे मतलब सच में कई बार रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि यार ये तो मेरा कर्म है, मेरे ग्रह बैठे हुए, मेरा सूर्य श्रवण नक्षत्र में बैठा हुआ है। श्रवण मतलब सुनना, सेकंड हाउस है लोगों का सुनना, लोगों की चीज़ों को प्रॉब्लम सॉल्व करना, तो ये मेरा कर्म है। इस कर्म से अगर मैं भागूंगी तो मुझे दिक्कत आने लग जाएगी। मेरे को सुनना पड़ेगा पूरी होल लाइफ लोगों के दुख दर्द।
आई थिंक ये एक अपॉर्चुनिटी भी बोल सकते हो, ब्लेसिंग भी बोलते हो, प्रिविलेज भी बोल सकते हो कि ये चीज़ें आपको मिल रही है।
हम्म।
और मुझे लगता है कि आई थिंक आप बहुत अच्छा सोल्यूशन दे रहे हो। आपने कोई भी चीज़ ना अभी तक थोपी नहीं है, आपने जो एग्जैक्टली है आज तक vastu एग्जैक्टली आप सही बोल रहे हो, vastu को हम यही सोचते थे कि भैया vastu इसलिए बना कि बच्चा कब होगा या सारी चीज़ें, but vastu is something like कि जो Vedic Vedic है ना।
हम्म। अरे भाई हाँ, हार्मनी क्रिएट करना आपके आसपास में। आप मुझे एक चीज़ बताओ, लोग बोलते हैं ये एनर्जीज तो भाई दिखती तो है नहीं, तो कैसे समझें इसको?
हम्म।
मैं बताती हूँ कैसे समझना है। बहुत ईजी एक टेक्निक है। आप अभी यहाँ पे बैठे हुए हो, आप नहीं सॉरी, आप सुबह मॉर्निंग में उठे और उठते ही आप मंदिर में गए, एक घंटा मंदिर में रहे। मंदिर में आपका थॉट प्रोसेस क्या ये आएगा कि मैं जाके उसको मारूंगा, मैं उसको गाली दूंगा, ऐसा आएगा? नहीं आएगा। आप शांत रहोगे मंदिर में। अब आप मंदिर से बाहर निकले और आप किसी पुलिस स्टेशन में चले गए, दो घंटे आप वहाँ बैठे, क्या आपको मंदिर वाला थॉट पुलिस स्टेशन में आएगा?
आपको वही नहीं यार, चालाक होना चाहिए इंसान को, कोई भी क्राइम कभी भी हो सकता है, इंसान को सचेत होना चाहिए, ये थॉट आएगा? वो भाव जो भावना, वो भाव, सौम्यता, वो सब गायब हो जाएगी। रात को आप किसी पब में चले गए तो क्या आपको मंदिर का थॉट आएगा, क्या पुलिस स्टेशन का थॉट आएगा?
नहीं आएगा।
इंसान तो वही था, दिमाग वही था, क्या चीज़ बदली? वहाँ की एनर्जीज बदली। उस एनर्जीज ने उस इंसान के थॉट्स को मैनिफेस्ट किया। समझे आप? एक ही आदमी तीन जगहों पे गया अलग अलग अलग, क्या उसके सेम थॉट रहते हैं क्या? ये मुझे कोई आंसर दे दे। मंदिर में है तो क्या जब वो पब में बैठा है तो मंदिर के थॉट आएंगे क्या? नहीं आ सकते ना।
नहीं आएंगे।
और पब में बैठा है या किसी बार में बैठा है, कोई डिस्क में बैठा है, कोई रेस्टोरेंट में बैठा है, तो पुलिस स्टेशन वाले थॉट नहीं आएंगे।
नहीं आएंगे।
तो क्या काम कर रहा था? वहाँ की एनर्जीज काम कर रही थी। तो vastu एनर्जीज पे काम करता है पूरी तरीके से। आपकी सराउंडिंग्स में कैसी एनर्जीज है वो आपके थॉट्स को मैनिफेस्ट करेगी। वो थॉट्स जब सही आएंगे तो सही एक्शन करोगे आप, सही एक्शन करोगे तो लाइफ में ग्रो करोगे।
तो मैम मुझे लगता है I think आज की डेट में ना अगर जो ये पॉडकास्ट देख रहा होगा उसका ना vastu astrology पे तो ट्रस्ट होगा ही होगा, लेकिन उसको एक बेटर क्लियरिटी मिल जाएगी कि भैया Vastu बना किस लिए है।
हम्म। <laughs> होगा ही होगा। हम्म। बना किस लिए है।
तो हाँ मैम, मतलब पता नहीं मेरे पास आज लगता है मेरे पास वर्ड्स नहीं है, है ना?
अरे नहीं <laughs> मेरे को भी बहुत पता है, मतलब यहाँ की एनर्जीज हैं शायद कि आपको मैं सच बता रही हूँ, बिल्कुल दिल से बोल रही हूँ ये बात कि मैंने कोई भी तैयारी नहीं की थी इसकी।
हम्म।
मतलब मुझे मुझे लगा था मैं कैसे क्या लिखूँ, मतलब ऐसे क्या पॉइंट्स बनाऊँ, होता है ना, मतलब मेरे से नहीं हुआ कि यार ऐसे एक एक पॉइंट्स लिख के फिर उसके बारे में मैं ऐसे बोलूँगी ऐसे बोलूँगी, आप याद करके कैसे बोल सकते हो।
हम्म।
और मुझे लगा मैं क्या कैसे, मैंने चलो ठीक है जो अपना इतना ज्ञान भरा पड़ा है उसी में से भगवान कुछ करेगा। फिर मैं आ भी गई, फिर मुझे लगा यार पता अपनी बीच में भी बात नहीं हुई थी, हाँ बीच में भी नहीं हुआ कि मुझे भी नहीं लगा ऐसे कि यार मुझे लगा मैं उनको क्या बोलूँ ऐसे कि तैयारी, मतलब कैसे बोल सकते हो आप किसी को ऐसे कि आपने वो उस फील्ड के नहीं है, तो मैं कितना स्टूपिड क्वेश्चन होगा ये मेरा।
ट्रस्ट, ट्रस्ट, हाँ बीच में ही बात नहीं हुई थी। हाँ करेक्ट। नहीं मैम, मैं अब हर एक फील्ड का हो चुका हूँ। मेरे से आप स्पिरिचुअलिटी की बात करो, मेरे से astrology की बात करो, मेरे से ब्लैक, हाँ मेरे से ब्लैक मैजिक की बात करो, मेरे से पैरानॉर्मल एक्टिविटीज की बात करो, मेरे से body building, fitness, fashion, YouTube, everything.
<laughs> हाँ नहीं मैं समझ रही हूँ, नहीं आपसे बहुत ज्ञान मिलेगा मेरे को भी। हाँ हाँ सबकी सबकी आपकी आपका चार्ट देखना पड़ेगा, कुछ तो सारे ग्रह लेके बैठे हुए हो आप <laughs> सब बैलेंस में <laughs>
हाँ हाँ हाँ, लेकिन मैं ना ऐसे बैठ गया हूँ लेकर कि मैं दूंगा नहीं किसी को।
दूंगा नहीं।
<laughs> हाँ तो ये चीज़ है।
तो हम्म,
बट uh, सच में मैंने uh, रात के I think दो बज रहे थे, तो because होता है ना कि रैंडमली नहीं बैठना होता, ठीक है।
हम्म,
आप कोई चीज़ बना रहे हो, कोई चीज़ आप कर रहे हो, तो आपको टॉपिक स्पेसिफाइड होना पड़ता है।
हाँ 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 ये मैंने फिर ये मैंने स्पेसिफाइड कर दिया था कि मेरे को चार, हाँ हाँ
हाँ, और जब हम जब हम दोनों बाहर बैठे थे कि मैम कुछ पॉइंट्स हैं, क्योंकि होता है ना गेस्ट से भी एक बार डिस्कस करना होता है कि कुछ एक अच्छी चीज़ें हम बनाएं,
राइट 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 आपने बहुत सारे पॉइंट्स तो वही जो मैं ऑलरेडी राइट राइट
जो आपने बताए सेम वही पॉइंट यहाँ पे लिखे हुए थे।
तो मुझे लगता है कि जो जो लोग इस पॉडकास्ट को देखते देखते यहाँ तक पहुँच गए हों, तो सच में मतलब आज के पॉडकास्ट में तो ना मतलब एक अलग सी एनर्जी फील हो गई है मेरे को। और जिन लोगों को मैम से कुछ भी पूछना हो, किसी भी बारे में पूछना हो, तो मैं डिस्क्रिप्शन में मैम की सारी डिटेल्स डाल दूंगा, आप लोग जाके मैम को फॉलो भी कर लेना। मैम एक बार अपना इंस्टा वगैरह का सारा बता दो आप।
कॉस्मिक श्रद्धा के नाम से तो मेरी इंस्टा पेज है और ब्लू वेव वेलनेस के नाम से मेरा यूट्यूब चैनल भी है, मेरा चैनल भी है।
ओके, तो मैम मैं ऐसे ही चरण स्पर्श आपके, थैंक यू सो मच, आपने इतनी सारी चीज़ें बताई, thank you so much ma'am.
ये। अरे नहीं। Thank you आपको भी परम जी thank you so much मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके भी मुझे बहुत अच्छा लगा। और इस पॉडकास्ट में भी मतलब मैं बहुत मतलब बहुत अच्छा एनर्जी मैंने फील करी।
चलो बहुत बहुत सही था मैम, बहुत सही था, एनर्जी थी एक्चुअल में आज इस पॉडकास्ट में। मैं अभी एक पॉडकास्ट इससे जब आप आए थे शूट कर चुका था, तो होता है ना कि आप, वो मेरा शूट था डेढ़ घंटे का, ठीक है, तो होता है ना शूट के बाद कि वो एनर्जी नहीं आ पाती, लेकिन द way you explain each and everything, तो वो ना,
हम्म। हम्म। हाँ हाँ हाँ। वो नहीं आ पाती। हम्म। ये ये जगह में है कुछ। <laughs> जादू।
हाँ जादू है इस जगह में, है ना।
हाँ बिल्कुल है।
चलो so thank you so much ma'am, thank you, thank you everyone.
चलो thank you thank you.